Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel Stock Market Analysis. Guys, आज जो स्टॉक लेके आया हूं ये आपकी पोर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए और अगर किसी के पास ऑलरेडी है तो बताऊंगा क्या हो सकता है आपके लिए टारगेट और कहां रख सकते हैं आप एसएल। साथ ही साथ बात करेंगे अगर आप फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं तो किन पे हो, कौन सा लेवल हो सकता है बेस्ट, क्योंकि मुझे लगता है यहां से मिनिमम 10 से 15% के रिटर्न बहुत ही शॉर्ट टर्म में आपको ये स्टॉक दे सकता है और नीचे की गुंजाइश इस शेयर में ज्यादा बड़ी नहीं है और ब्रोकरेज हाउसेस भी इस शेयर पे काफी ज्यादा बुलिश हैं। गाइस बात करने वाले हैं एनएमडीसी के बारे में, तो चलिए गाइस वीडियो को करते हैं शुरू। उससे पहले मैं बता दूं आपको, अगर आपके पास कोई भी स्टॉक है जिससे रिलेटेड आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आके मुझसे बात कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं, ये मेरी तरफ से बाय की रिकमेंडेशन है। वैसे मैं ज्यादातर अपडेट देता हूं और न्यूज वगैरह बताता हूं, बट इस शेयर पे मैं आपको बाय की रिकमेंडेशन दे रहा हूं और मेरा जो टारगेट निकल के आएगा उसके बारे में भी बात करेंगे और एसएल के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन आपको ये स्टॉक बाय करके रखना है, अपनी पोर्टफोलियो में रखना है फॉर अ शॉर्ट टर्म, और इसमें कम से कम 10 से 15% आपको रिटर्न बहुत ही जल्दी मिल सकता है। गाइस करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो कल के दिन हमने देखा 171.55 पैसे के लेवल्स पे बंद होता हुआ दिखा है, करीब करीब साढ़े तीन रुपए डाउन दिखाया हमें। हाई बीटा स्टॉक है, ज्यादा मूवमेंट आती है शेयर में, 2% की गिरावट देखी गई। मार्केट भी हालांकि काफी ज्यादा ऊपर से नीचे आ गए हैं, तो ऐसे में शेयर भी कहीं ना कहीं करेक्ट हो गया है। आप देखें तो कल के परसों के दिन इसने 179 का हाई लगाया है और अभी आपको 171 पे मिल रहा है। कुछ दिन पहले जाओगे आप एक से दो हफ्ते पीछे तो आप देखोगे ऑफर फॉर सेल आया था शेयर का जो कि 165 रुपए पे था। उसके बंद होने के बाद कंपनी ने ऑफर फॉर सेल को बढ़ाया है अपने एम्प्लॉइज के लिए 165.50 के, अ, शेयर प्राइस पे। तो ये ऑफर फॉर सेल्स अपने एम्प्लॉइज के लिए बढ़ाया गया, एक्सटेंड करा गया 165.50 पे, और ऑफर फॉर सेल जो रियल में आया था उससे पहले वो 165 के लेवल्स पे था। ऑफर फॉर सेल के कारण शेयर गिर गया था, 169.68 तक आया था। तो मैंने अपने क्लाइंट्स को वहां भी इस शेयर को बाय कराया था गाइस, एक्यूमुलेट कराया था। पहली जो बाइंग लेवल थी मेरी वो 175 था, उसका नीचे आ गया ऑफर फॉर सेल पे, वहां 168 पे एवरेज भी कराया। अभी शेयर 171 पे और ऑफर फॉर सेल का पीरियड खत्म होता हुआ दिख रहा है और अभी आपके लिए मेरी बाय की रिकमेंडेशन है। गाइस इस शेयर पे अगर, अ, ब्रोकरेज हाउसेस की बात करें तो काफी ज्यादा बुलिश दिखेंगे आपको। देखो इसके अंदर दो चीजें चली रही हैं, एक तो डी मर्जर जो कि लोग देख रहे हैं कि ये वैल्यू अनलॉकिंग की तरह हो सकता है और काफी ऊपर तक के लेवल्स आ सकते हैं, और दूसरा जो प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं इनके, तो उसका भी प्रो-, आपको इंपैक्ट आता हुआ दिखेगा वॉल्यूम्स वगैरह पे। ये जो कवर है वो है, बट मैं आपको शॉर्ट टर्म के लिए बात कर रहा हूँ। अभी बात करते हैं ब्रोकरेज हाउसेस के टारगेट के बारे में। तो गाइस ब्रोकरेज हाउसेस के अगर आप एवरेज टारगेट लेके चलोगे तो 210 तक के हैं। देखो गाइस यहाँ से 30 रुपए ऊपर है, 40 रुपए ऊपर है, लेकिन शेयर कितने का है 171, तो काफी ज्यादा ऊपर के टारगेट हो गए आप कह सकते हो।
कि अराउंड अराउंड ट्वेंटी परसेंट से भी प्लस के टारगेट हो गए हैं शेयर में, दो सौ दस तक आते हैं तो, तो मेरे हिसाब से आपको बाय करके जाना है। अभी मैं आपको अपने लेवल्स बता दूं। देखो गाइस 171 पे और ऑफर फॉर सेल चल रहा है 170, और ये 175, 172 का एक तरीके से सपोर्ट है जो कि शेयर ब्रेक कर चुका है। अभी जो एसएल निकलेगा ना रियल, वो काफी ज्यादा नीचे निकलेगा, लेकिन आपको क्या करना है, डरना बिल्कुल नहीं है, आपको माल उठाना है, आपको शेयर बाय करना है। 171 पे है, आपको 171, 170, 168 जहां भी मिले बाय करिए। देखो 160, क्या कहते हैं 172 के नीचे शेयर 158 तक के लेवल्स तक जा सकता है, नो डाउट। बट शेयर अगर चला जाता है ना तो वो एक अपॉर्चुनिटी होगी और ज्यादा बाय करने की। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि शेयर बाउंस बैक बहुत तेज देता है। आपने देखा 5 से 7% की मूवमेंट एक ही दिन में आती है शेयर में, नीचे ऊपर कहीं भी जा सकता है, बट ऊपर की मुझे जल्दी लग रही है। आपको टारगेट क्या रखना है, आपको 190 का टारगेट रखना है। शेयर का 52 वीक हाई की बात करें 213 का है। आप चार्ट पैटर्न देखोगे तो काफी बेहतरीन आपको देखने को मिलेगा। 213 का स्पाइक के साथ हाई लगाने का शेयर जब चला था 138 से चला था और 213 तक चला गया। अब उसके बाद <clears throat> प्रॉफिट बुकिंग और कंसोलिडेट होता हुआ दिख रहा है आपको, लेकिन ये जब लेवल दोबारा आएंगे तो काफी ज्यादा ऊपर जा सकता है शेयर। तो आपको इसको पोजीशन को बनाए रखना है, डरना बिल्कुल नहीं है। अगर ये 158 पे आ भी जाता है तो आपको एवरेज करना है, बट वहां तक नहीं आता है। अगर आता है तो आप जरूर बाय करें, एवरेज तो जरूर करें, यहां पे आप बाय का इनिशिएट करें। पहला टारगेट 190 का, वहां पे अपना प्रॉफिट बुक करना है, सॉरी इन्वेस्टेड अमाउंट निकालना है, प्रॉफिट का पैसा छोड़ देना है और 210 से 220 पे फुल प्रॉफिट बुक करना है। ये मेरी राय NMDC Share पे, होप आप सभी को समझ में आई होगी। तो thank you so much for watching this video, have a good day.